नमस्कार दोस्तों, और आपका स्वागत है इस चैनल पे। हम दो स्टॉक पिक्स डिस्कस करेंगे आज, जो कि आने वाले हफ्ते में काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स दिला के दे सकते हैं। प्राइस एक्शन को समझेंगे, एंट्री पॉइंट्स, एग्जिट पॉइंट्स सब कुछ डिसाइड करेंगे रेजिस्टेंस और सपोर्ट के मार्किंग के ऊपर, प्राइस एक्शन के टूल से समझेंगे, हाई प्रोबेबिलिटी केस को समझेंगे। कोई टिप्स या कॉल्स के हिसाब से ना लीजिए इसको, लेकिन एक स्टडी के हिसाब से अगर आप लेंगे तो आप यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीख पाएंगे। साथ ही में दोस्तों हमारा podcast ज़रूर चेक करिए, जो कि हिंदी में हम रिकॉर्ड कर रहे हैं अभी, और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ आ रहे हैं podcast के। एक बार रेफर ज़रूर करिएगा, लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन में। और इंग्लिश का चैनल, अगर आप crypto करेंसी में इंटरेस्टेड हैं तो इस इंग्लिश के चैनल को भी हमारे एक बार ज़रूर देखिए, वहाँ पर crypto करेंसी रिलेटेड काफ़ी अच्छा कंटेंट हम पोस्ट कर रहे हैं। आइए चलते हैं चार्ट्स पे और डायरेक्टली बात करते हैं आज के पहले स्टॉक के बारे में, जो है Motherson Sumi. अब आ, बस पिछले ही हफ्ते में हमने एक वीडियो रिलीज़ किया था जहां पर हमने मूविंग एवरेजेस की बात की थी। तो ये जो मूविंग एवरेज है ये है E M A twenty one, जो आप ब्लू में देख पा रहे हैं, और ये जो मूविंग एवरेज है this is E M A fifty five, right. तो ये जो ब्लैक कर्व है, आप अगर इस ब्लैक कर्व को शुरुआत से देखें इस प्रकार से, तो हम देख पा रहे हैं कि जब भी प्राइस नीचे आता है तो इस ब्लैक कर्व पे सपोर्ट लेता है, यानी यहाँ से नीचे नहीं जा पाता, राइट। यहाँ पर भी हमने देखा, यहाँ पर भी हमने देखा, और यहाँ पर दो बार हमने देखा कि प्राइस ने सपोर्ट लिया है और उससे नीचे नहीं जा पा रहा है। और अभी क्या हुआ है, अभी फिर से एक बार यहाँ पर प्राइस ने इसी ब्लैक कर्व यानी E M A fifty five के ऊपर में सपोर्ट लिया है और अभी एक बाउंस लेकर के प्राइस इस डायरेक्शन में ऊपर जाने की संभावनाएं ज़्यादा नज़र आ रही है। तो Motherson Sumi का ये जो स्टॉक है, इसका अगर हम लॉन्ग टर्म व्यू एक बार देखें तो वीकली टाइम फ्रेम से यहाँ पर हमें पता चल रहा है कि प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, राइट। लेकिन एक प्रीवियस लेवल भी हमें यहाँ पर नज़र आ रही है जिसको हम मार्क कर लेंगे। तो देखिए ये एक लेवल है जो कि करीबन 260 के ऊपर में है। 260 का रेजिस्टेंस प्राइस यहाँ पर फेस कर रहा है, और अभी जो प्राइस है that is a 245, 245 पे प्राइस है, यहाँ पर 260 पे एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस है। तो ये लोअर लोज, माफ कीजिए, higher highs and higher lows का फॉर्मेशन इस प्रकार से बनता हुआ आ रहा है, राइट। और अगर हम यहाँ वीकली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो E M A twenty one के ऊपर में सपोर्ट है, जो कि डेली टाइम फ्रेम में हम देख रहे थे तो ई एम ए 55 के ऊपर वो सपोर्ट था, लेकिन जैसे टाइम फ्रेम चेंज हुआ है तो मूविंग एवरेज का ग्राफ जो प्लॉट होता है वो भी चेंज होता है, राइट। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर सपोर्ट लेने के बाद में फिर से एक बार प्राइस जो है वो यहाँ पर 260 के भी ऊपर निकल सकता है, ऑलराइट। तो एक बार अगर हम ये जो करंट लेवल है यहाँ से अगर नापते हैं और देखते हैं कि अगर मान लीजिए 270 के आसपास अगर निकलता है या 260 के पास भी, भी अगर निकलता है तो करीबन 6% का एक फ़ायदा यहाँ पर हो रहा है। तो आप मान सकते हैं 6 टू 10% का फ़ायदा यहाँ पर Motherson Sumi के स्टॉक में हो सकता है। वापस चलते हैं हमारे डेली टाइम फ्रेम में। तो डेली टाइम फ्रेम में ये देख सकते हैं कि एज ऑन करंट प्राइस आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। हमें किसी भी चीज़ को और वेट करने की ज़रूरत नहीं है। आप करंट प्राइस में जब भी अगले दिन सेशन खुलेगा आप एंट्री ले सकते हैं और काफ़ी अच्छी एंट्री रहेगी क्योंकि ये बाउंस यहाँ से एस्टेब्लिश हो चुका है। प्राइस उसके मीडियन के पास में यानी एवरेज के पास में आकर के वहां से बाउंस लेता है और ऊपर जाने की अभी कोशिश कर रहा है। आप 265 या 270 का टारगेट लेकर के चल सकते हैं, करंट प्राइस में इसको एंट्री ले सकते हैं। स्टॉप लॉस जो डिफाइन करेगा वो ये ब्लू कर्व करेगा, E M A twenty one जो है उसका हेल्प लीजिए स्टॉप लॉस डिटरमाइन करने के लिए। उसके नीचे जाता हुआ अगर प्राइस दिखेगा तो ट्रेड को टर्मिनेट कर दीजिए। साथ ही में टू इज टू वन का जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है जिसके बारे में हम हमेशा बात करते हैं उसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा जो स्टॉक है आज के लिए वो है Tata Motors. Tata Motors में भी सेम चीज़ होती हुई नजर आ रही है। अगर यहाँ पर भी हम ध्यान दें E M A fifty five और 21 के ऊपर, तो दोनों stocks एक्चुअली इसीलिए हमने यहाँ पर डिस्कशन के लिए लिए हैं क्योंकि दोनों stocks में technical analysis जो है वो सेम प्रकार का फॉलो हो रहा है। क्योंकि यहाँ पर भी देखिए E M A twenty one के ऊपर सपोर्ट लेता है, अगर नहीं होता है तो वहाँ पर फिर ई एम ए 55 के ऊपर प्राइस सपोर्ट ले रहा है, राइट। अभी क्या हो रहा है, ई एम ए 21 के सपोर्ट से जस्ट थोड़ा ऊपर प्राइस निकल रहा है और साथ ही में और एक स्टडी अगर हम इसके ऊपर मर्ज करेंगे तो हमें नज़र आ रहा है कि प्राइस जो है वो एक क्रिटिकल लेवल को भी फॉलो कर रहा है। अब वो क्रिटिकल लेवल्स किस प्रकार से हम आइडेंटिफाई करेंगे वो भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ ट्रेंड लाइंस निकालेंगे और समझेंगे कि क्या लेवल्स यहाँ पर है। थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं और फिर ये देखिए, ये एक ट्रेंड लाइन अगर हम यहाँ पर निकालेंगे तो एक नज़र आ रहा है कि फिर से एक बार यहाँ पर इस स्टॉक में एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन बनता हुआ नजर आ रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर ये है लेफ्ट शोल्डर, ये है हेड और ये है राइट शोल्डर। तो इनवर्स हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट जो है वो बस कुछ ही सेशंस में होने वाला है, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत बहुत ज़्यादा है। इनवर्स हेड एंड शोल्डर जो है ये एक चार्ट रिवर्सल पैटर्न है, राइट, और बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट रिवर्सल पैटर्न है। जब भी, भी इस प्रकार का इनवर्स हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन आता है तो प्राइस डेफिनेटली बहुत बड़े मूव्स लाता है, राइट। तो दो चीज़ें हैं यहाँ पर, इनवर्स हेड एंड शोल्डर भी नजर आ रहा है और साथ ही में जो मूविंग एवरेजेस की स्टडी है हमारी, जहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि फिलहाल ई एम ए 21 के ऊपर प्राइस सपोर्ट लेकर के चल रहा है और इसके ऊपर निकलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो वॉच करिए, करंट प्राइस में एंट्री ले सकते हैं इस स्टॉक में भी। ज़्यादा से ज़्यादा उसका जो नेकलाइन है, मतलब जो इनवर्स हेड एंड शोल्डर का नेकलाइन है जो कि ये ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन से रेजिस्टेंस लेके प्राइस नीचे आएगा, लेकिन वो भी शॉर्ट टर्म रहेगा। लॉन्ग टर्म में हम यहाँ से एक ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं Tata Motors में।
और जैसे हमने कहा कि स्टॉक मार्केट्स ओवरऑल जो है पिछले दो तीन हफ्ते से हम बात कर रहे हैं कि मेल्टअप फेज में है, बहुत ज़्यादा ऊपर लेवल जा सकते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड निफ्टी की बात हमने की थी कि क्या वो सितंबर या इस ईयर एंड तक आएगा, चांसेस ज़्यादा है। देखिए अगर ट्वेंटी थाउजेंड भी नहीं, अगर एटीन थाउजेंड सेवेंटीन थाउजेंड भी ज़्यादा है तो काफ़ी अच्छी बात है। तो उस मूव्स को हम एंटिसिपेट कर रहे हैं। यहाँ पर स्टॉक मार्केट्स ओवरऑल बुलिश है, ये आप समझ के चलिए, क्योंकि काफ़ी सारा लिक्विडिटी भी आ रहा है, पैकेजेस भी डिक्लेयर किए जा रहे हैं जहाँ पर कि स्टॉक मार्केट्स को फ़ायदा हो रहा है, राइट। तो लिक्विडिटी और डिमांड भी बढ़ रही है लॉकडाउन खुलने से और बहुत सारी चीज़ों की वजह से। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि ये दोनों स्टॉक जो है Tata Motors और Motherson Sumi, यहाँ पर अच्छे प्रॉफिट्स आएंगे। दस परसेंट का आप एक अनुमान लगा के चल सकते हैं और साथ ही में स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस भी ज़रूर रखिए। दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आखिर तक सुनने के लिए इस वीडियो को, और ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी एनेबल ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।